Hello friends, this is Samina Faisal और इस चैनल पर आपको मिलेगा cooking plus vlogging, so please subscribe. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, मज़े में हूँ। और शॉपिंग करके आई थी, आपको पता है, मैंने आपको दिखाया भी था सारी शॉपिंग, आप मेरे साथ ही थे। और क्या लेकर आई हूँ, तो आज है शॉपिंग हॉल वीडियो, दिखा रही हूँ आपको क्या क्या लेकर आई हूँ। वैसे ग्रॉसरी तो सबको पता है, सारे घरों में सेम ही होती है तकरीबन। मैं लेकर आई थी ये वाला स्ट्रेनर। मेरा स्ट्रेनर जो है टूट गया, अगर आपको वो हालत दिखाऊं जो मैं यूज़ कर रही हूँ तो आप लोग हंसेंगे। मैं काफ़ी टाइम से वही यूज़ कर रही थी और बस बजट में नहीं आ रहा था तो नहीं ले रही थी। और ये रंगीन सेवइयाँ जो हैं मैं इसे फालूदा आपको बना के दिखाऊंगी और आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूंगी। खशखाश ली है मैंने, वैसे मैं खशखाश यूज़ नहीं करती हूँ लेकिन मैंने ली है, कोफ्ते वगैरह बनाने के लिए यूज़ हो जाती है, अच्छी लगती है, उसके में यूज़ होती है। रसमलाई ये वाली जो है लज़ीज़ा की, ये मुझे बहुत पसंद है तो मैं ये ज़रूर लेती हूँ रमज़ानों में। और ये फ्रूट का टिन भी लाज़मी आता है, क्रीम के पैकेट्स आते हैं, जेली, कस्टर्ड, ये सब सबके घरों में आता है। तो ये चीज़ें तो हैं, दिखाने की इतनी नहीं है, लेकिन जो ख़ास बात है आज की वीडियो में वो ये है कि इन सब चीज़ों को जब हम कैबिनेट करते हैं तो इनको हम कॉकरोचेस से प्रिवेंट कैसे करें, उनसे कैसे बचाएं, क्योंकि ये खाने पीने की चीज़ें जो हैं हमारे अगर कैबिनेट्स वगैरह में रखी हुई होती हैं, ख़ास तौर से ये शरबत की बोतल वगैरह, तो उसमें कीड़ियाँ भी हो जाती हैं। कभी-कभी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि छोटे-छोटे से कॉकरोचेज़ हो जाते हैं और वो बड़ा परेशान करते हैं। ये देखिए, ये दो प्लेट्स ली थी, ये ज़ैनब ने पिंक वाली ली है और ग्रीन वाली शायान ने ली है। और इस दफ़ा मैंने जो है टिशू का रोल बड़ा लिया है क्योंकि रमज़ान का महीना है, फ्राइंग आइटम ज़्यादा होंगे तो टिशू का रोल भी बड़ा चाहिए होगा। और ये जो एप्पल सीड्रा मैं आपको दिखा रही हूँ, ये सिर्फ मुझे 55 की मिली थी चेज़ से, तो वो शेयर कर रही हूँ इसलिए क्योंकि जो सस्ती चीज़ हो वो बताना चाहिए लोगों को, ताकि लोगों को अगर वहाँ से परचेज़ करना हो तो वो कर सकें। ये थर्मोसिस मुझे बहुत अच्छे मिले हैं, बच्चों के लिए मैंने तीनों के लिए सेम ले लिए थे लेकिन कलर डिफरेंट लिए हैं। हारिस का स्काई ब्लू है, ज़ैनब का पिंक है और शायान का हमने ले लिया था पीच। तो ये पीच कलर का शायान को पसंद आया था, हालांकि वो भी गर्ली कलर है। ये सारी चीज़ें तो सबके घरों में आती हैं। मायोनीज़ का मैंने आपको बताया था कि मैं क्रीम मायोनीज़ यूज़ कर रही हूँ आजकल। और ये देखें, ये कैबिनेट की ये हालत हो गई थी क्योंकि सामान जैसे जैसे ख़त्म होता जाता है तो वो उजड़ता ही चला जाता है।
जो जगह होती है। अब ये बेकरी के जो सारे आइटम है ना, ये मैं ऊपर शिफ्ट कर दूँगी क्योंकि रमज़ान के महीने में जो है मैं बार बार फ्रिज के धक्के नहीं खा सकती हूँ, रोज़े में बहुत परेशानी हो जाती है। तो मैं सारी चीज़ें बिल्कुल हैंड के पास रखूँगी ताकि मुझे जो है परेशानी ना हो। तो इसलिए मैंने सारा सामान जो पुराना वाला है वो बाहर निकाला है और इसको बिल्कुल क्लीन करके मैं आपको बताती हूँ कि जो कॉकरोचेज़ हैं उनको हम दूर कैसे रख सकते हैं। बहुत ही ईज़ी है, सिर्फ आपको एक चीज़ ख़रीदनी है, थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप जो हैं बिल्कुल फ्री हो जाएंगे, कॉकरोचेज़ से बिल्कुल परेशानी आपकी ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए, ये इनको कहते हैं फ़िनाइल की टैबलेट्स, फ़िनाइल की टैबलेट्स भी कहते हैं, बाज़ लोग इसको बुरास की गोलियां भी कहते हैं और बाज़ लोग इसको काफूर की गोलियां भी कहते हैं। हम लोग इसको काफूर भी कहते हैं और फ़िनाइल भी कहते हैं। तो ये देखें, ये इस तरह से मैंने जो टैबलेट्स हैं ले लेनी है। मेरे जो कैबिनेट्स हैं उसमें चार कोने हैं, तो मैं तकरीबन तीन तीन कोनों में तो लाज़मी रखूँगी। मैं भी आपको दिखाती हूँ। ये देखें, इस तरह से कोनों कोनों में रख देंगे, बिल्कुल कॉर्नर्स में इसको सेट कर देंगे ताकि यहाँ वहाँ ना हो। और आप एक बात का ध्यान रखेंगे कि कोई भी चीज़ आपकी जो है अगर खाने पीने की है तो आप उसको खुले खोल के ना रखिएगा, बिल्कुल ओपन करके ना रखिएगा। अगर आपने यूज़ की हुई है और आपको हाफ़ करके रखनी है तो आप उसको रबर बैंड लगा के रखें या कोई क्लिप वगैरह लगा लगा के रखिएगा, वरना इसकी जो खुशबू है ना इतनी तेज़ होती है, चार पाँच दिन तक तो बहुत तेज़ ही होती है इसकी खुशबू, बाद में थोड़ी सी धीमी हो जाती है, बाद में कम हो जाती है, मध्यम हो जाती है, लेकिन स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो आप कोई भी चीज़ जो है वो खुली ना रखिएगा। अगर बॉक्सेस रखते हैं तो एयरटाइट रखिएगा, अगर शॉपर्स वगैरह में तो उनको अच्छी तरह से बांध के रखिएगा। तो यहाँ पे जो है मेरी सेटिंग हो गई थी, वो मैंने जो फ़िनाइल की गोलियाँ लगाई थी वो कोनों कोनों में रख दी हैं अच्छी तरह से, और जो सारी चीज़ें थी वो सेट कर दी। और सेट करने के बाद हो गया एक और पोपट। मेरे साथ रोज़ाना कुछ ना कुछ होता ही रहता है। इस दफ़ा मैंने जो है chilli sauce, soya sauce, vinegar भी सब यहाँ पे रख दिया है, फ्रिज में कुछ भी नहीं रखा है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है बार बार यूज़ होती हैं, बार बार भाग भाग के मुझे फ्रिज पे जाना पड़ता है, बच्चों को बोलना पड़ता है, बच्चों का भी रोज़ा होता है, बेकार में बच्चों को भी परेशान करना, तो इसलिए मैंने सब चीज़ें करीब करीब रखी हैं अपने, ताकि फ़टाफ़ट यूज़ करने में आसानी हो। ये जो यूज़ वाली चाय की पत्ती है ये नीचे रखी हुई है, जो नई वाली है वो मैंने ऊपर रख दी है ताकि जब यूज़ करनी हो पीछे आपको नज़र आ रही होगी मेरी तेज़ दम ठा करके लगने वाली, वो पीछे रखी हुई है। मैं यही यूज़ करती हूँ, जब से मैंने ये यूज़ किए है ना तब से मुझे कोई भी चाय की पत्ती अच्छी नहीं लगती। सारे जो मेरे शरबत वगैरह के आइटम थे, जितने भी मैंने शरबत लिए हैं, मैंने तीन किस्म के लिए, एक ऑरेंज लिया है शरबत, एक ग्रीन वाला लिया है आइसक्रीम सोडा, और एक जामे शीरी जो आता है वो, और एक टैंग ले लिया है। टैंग भी मैंने अभी पीछे रखा हुआ है। और सारे जितने भी ये मीठे वाले आइटम है एक साइड पे रखे हैं ताकि जब मेरा रोज़ा हो तो दिमाग बहुत ज़्यादा घुमा हुआ होता है, आपको पता है अभी रोज़ा रखा था कितना मैं भूल रही थी चीज़ों को। दो डब्बे भर के रख दिए, पोपट ये हुआ था मेरे साथ, मैंने सारी सेटिंग कर दी, फिर याद आया मैंने बेसन और जो है मैदे की तो जगह ही नहीं बनाई, फिर दोबारा से मैंने उसकी सेटिंग की, खाली किया थोड़ा थोड़ा सा, ऊपर से जूसेस उतार के नीचे रखे और जो बेसन और मैदा है डब्बों में भर के वापस से मैंने उनको सेट करके रखा। और मैगी इतनी इस्तेमाल नहीं होती है रमज़ान के महीने में, तो मैंने उनको ऊपर चढ़ा दिया और पीछे की तरफ कर दिया है। और यानी जो चीज़ें कम इस्तेमाल होने वाली हैं वो ऊपर की साइड पे रखें, जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली हैं वो नीचे की साइड पे रखें ताकि जल्दी से करीब में हो। और क्योंकि मेरा जो रोल है पुराना वाला वो ख़त्म नहीं हुआ है अभी, इसलिए मैंने नया वाला यूज़ नहीं किया है अभी। तो ये हो गई है मेरी सारी सेटिंग। और अब आ जाते हैं उस शॉपिंग पर जिसमें आपको ज़्यादा इंटरेस्ट होने वाला है, क्या क्या ख़रीदा है मैंने ज्वेलरी में, वो बताती हूँ आपको। अभी सिर्फ वो ज्वेलरी दिखा रही हूँ जो मैंने चेज़ से ख़रीदी है, जो मैंने ईद के लिए ख़रीदी है ज्वेलरी, वो थोड़ी सी और भी ख़रीदी थी मैंने रेशम बाज़ार और लतीफ़ाबाद वगैरह से जो हम ख़रीदते रहते हैं। वो मैं आपको जब दिखाऊंगी, जब मैं अपने ईद की शॉपिंग का हॉल करूँगी तब मैं आपको दिखाऊंगी। तो अभी चेज़ शॉपिंग हॉल कर रहे हैं तो मैं वो चीज़ें आपको दिखा रही हूँ जो चेज़ से ख़रीदी हैं। ये ज़ैनब का पर्स है, पर्स मेरा ख़रीदना था लेकिन हमने ज़ैनब का ख़रीदा है क्योंकि मेरी बेटी एक ही है, तो मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी के पास सब कुछ हो। जो चीज़ मुझे अच्छी लगती है और मेरी रेंज में होती है तो मैं वो ज़रूर लेती हूँ अपनी बेटी के लिए। और बेटों का इतना नहीं होता है चीज़ों का, लेकिन बेटियों को ज़्यादा शौक़ होता है, तो मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी का हर शौक़ पूरा हो। और यहाँ पे जो है देखें ये लेदर का है पीछे से, और आगे से जो है वो जो सितारा चल रहा है दो टू टोन वाला, वो वाला सितारा है। मैंने अपने लिए क्लच ले लिया और ये आपको बताऊँ क्लच जो है सिर्फ फाइव हंड्रेड का है और इसका जो लेदर का टेक्सचर है वो बहुत अच्छा है। अब फाइव हंड्रेड का मुझे चार पाँच महीने, छः महीने, सात महीने भी चल जाता है अगर, तो बहुत ही अच्छा है। चलें अब करते हैं अनबॉक्सिंग इन परफ्यूम्स की। परफ्यूम जो है ये वाला जो भी मेरे हाथ में है जिसको मैं खोल रही हूँ, ये जेंट्स परफ्यूम है। ये मेरे हस्बैंड ने अपने लिए ख़रीदा है और मेरे ख़्याल में ये सत्रह और अट्ठारह के दरमियान में है, सेवनटीन एटीन के दरमियान में है, या सत्रह सौ का है या शायद साढ़े सत्रह सौ का है। आ, मेरे पास अभी बिल अवेल नहीं है, वरना मैं आपको दिखा देती या बता देती। ये इस तरह से सील पैक था अच्छी तरह से, क्योंकि टेस्टर में हमने तो अच्छी तरह से जांच पड़ताल करके ही ख़रीदा है। और जो लेडी परफ्यूम है वो मैंने पहले यूज़ किया हुआ है तो मुझे यही चाहिए था। और ये देखें ये जो है इसका नाम सॉलिड है, है तो ये मेरे ख़्याल में सेपल कंपनी का, लेकिन बहुत ज़बरदस्त इसके फ्रेगरेंस है और बहुत स्ट्रॉन्ग भी है। जेंट्स की जो फ्रेगरेंस होती है वो स्ट्रॉन्ग ही अच्छी लगती है और जो लेडीज़ की फ्रेगरेंस होती है वो थोड़ी सी स्वीट सी अच्छी लगती है, माइल्ड सी। तो उस हिसाब से ही परफ्यूम ख़रीदना चाहिए। तो मैंने जो है अपने हस्बैंड के लिए पसंद मैंने किया था, ख़रीदा उन्होंने है लेकिन पसंद मैंने किया था। उनको चाहिए था परफ्यूम, तो मैं चाहती थी कि पहले वो ब्रूट ख़रीदें, लेकिन उन्होंने कहा कि ब्रूट तो मैंने पहले भी इस्तेमाल किया हुआ है, थोड़ा कुछ नया डिफरेंट करते हैं, तो फिर मैंने ये वाला चूज़ किया था। और ये वाला जो परफ्यूम है ये मेरा हस्बैंड ने अपनी पसंद से मुझे ख़रीद कर गिफ्ट किया है। उन्होंने कहा नहीं मैं अपनी पसंद से ही ख़रीदूँगा। तो पहले मैं यूज़ कर चुकी हूँ, वैसे मैं परफ्यूम बहुत कम ही यूज़ करती हूँ, ज़्यादा यूज़ नहीं करती। कोई गिफ्ट दे देता है तो यूज़ कर लेती हूँ <laughs> ख़ुद नहीं ख़रीदती। यूज़ करती हूँ, यूँ नहीं कि मैं यूज़ क्यों नहीं करती हूँ या ये वो, बस मैं नहीं करती। मैं बॉडी स्प्रेज़ यूज़ करती हूँ, डिओड्रेंट्स यूज़ करती हूँ, परफ्यूम यूज़ नहीं करती। पता नहीं क्यों, मुझे नहीं पता मैं क्यों यूज़ नहीं करती। और आपको एक बात बताऊँ, मैंने अपनी शादी में भी कोई परफ्यूम नहीं लिया था। मेरे हस्बैंड की तरफ से थे परफ्यूम्स, लेकिन मैंने नहीं ख़रीदे थे। ये है चीची का परफ्यूम, ये भी सेपल कंपनी का है।
बहुत ही ज़बरदस्त इसकी फ्रेगनेंस है और जो मैंने लगाई थी टेस्टर की तो वो दुपट्टे में धुलने के बाद भी इसकी खुशबू आ रही है। और अभी मैंने इसको जब आपको टेस्ट करके दोबारा से दिखाया है, इसको चेक कर रही थी मैं तो अभी तक जो मेरे परफ्यूम हाथ में लगा हुआ है तो पूरा रूम महक रहा है, ऐसा लग रहा है। बहुत ज़बरदस्त है। इसकी बॉटल भी बहुत खूबसूरत है, अगर हम इसको वैनिटी पर रखें तो बहुत प्यारी लगेगी वैनिटी पर भी। और जो जेंट्स परफ्यूम है वो भी वैनिटी पर रखा हुआ बहुत खूबसूरत लगेगा। तो अभी मैंने आपको इनकी बॉटल्स भी अच्छी तरह से दिखा दी हैं। मैं अपनी बातों में लग गई और इतनी ज़्यादा मैंने कोई डिटेलिंग नहीं की है, लेकिन मैं आपको हाईली रिकमेंडेड है ये परफ्यूम्स, मैं आपको बता दूँ बहुत ज़बरदस्त हैं दोनों के दोनों। और अब आ जाते हैं ज्वेलरी पर। तो ज्वेलरी में जो है ज़्यादातर तो ज़ैनब की ही चीज़ें हैं। मैं इसको टेयर कर रही थी और ये जो बैंड लगा हुआ होता है ना, ये इजीली टेयर हो जाता है, लेकिन इनका जो शॉपर है पता नहीं कैसा था। मैंने इसको इतना बेदर्दी से फाड़ा है शॉपर को, बेचारे को इसका ये हाल कर दिया मैंने। और इसके अंदर दो ब्रेसलेट थे और ये ब्रेसलेट बहुत ही चीप प्राइस में और बहुत ही खूबसूरत है। प्राइस मैं अभी आपको बताती हूँ, पहले आप ब्रेसलेट देख लें और आप खुद गेस करें कि कितने का होगा। ये वाला जो ब्रेसलेट मैंने पहना हुआ है ना, ये भी बहुत खूबसूरत है और ये तकरीबन चार पाँच महीने से मेरे हाथ में पहना हुआ है और बर्तन धो रही हूँ मैं, नहा रही हूँ मैं, कुछ भी कर रही हूँ, ये ख़राब नहीं हुआ। अब ये देखेंगे कि कैसा रहता है, लेकिन ये बहुत ही चीप है, बहुत ही बहुत मुझे तो अपनी क्वालिटी के हिसाब से ये बहुत ही चीप लग रहा है। फिर आप बताइएगा जब मैं आपको इसका रेट बताऊंगी कि ये कितने का है। और हाथ में जो है बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, मैं थोड़ा सा लगा के आपको दिखाती हूँ, ये देखें। और जब ये ड्रॉप डाउन होगा तो कितना प्यारा लगेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा लूज़ वाला है तो ये ड्रॉप डाउन भी होगा। और ये जो है दूसरा वाला, ये मैंने ज़ैनब के लिए ख़रीदा है और वो बॉल्स वाला जो है वो मैंने अपने लिए ख़रीदा है। तो ये बच्चों के हिसाब से कलर्स हैं इसके अंदर, ब्लू, स्काई ब्लू, पिंक और ग्रीन टाइप के। मुझे तो बहुत पसंद आया था, आप बताइएगा कैसा लग रहा है। और ये सिर्फ वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का ईच था। और ये वाला जो पोनी है ये ज़ैनब के लिए ख़रीदा है मैंने, और ज़ैनब के लिए ये वाला जो है हार्ट सेट भी ख़रीदा है, लॉकेट सेट, ये भी मुझे बहुत पसंद आया था। ये मेरे ख़्याल में थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है और क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है इसकी। और ये देखें यहाँ पर ये जो है ये मैंने ख़रीदा है, शायद मैंने ये भी टू हंड्रेड या टू हंड्रेड फिफ्टी के ख़रीदे थे इयरिंग्स, ये मैंने अपने लिए ख़रीदे थे और ज़ैनब का एक हेयर बैंड ख़रीदा था। तो ये चीज़ें थोड़ी सी मैंने ज्वेलरी में ख़रीदी थी। और वो चेज़ वाले जो भाई थे वो कह रहे थे कि हमारे जो है आइटम के प्राइस वगैरह शो हो जाते हैं, लेकिन उनको ये नहीं शायद नहीं पता कि जो व्लॉगर्स होते हैं वो चीज़ें ख़रीद कर अपनी चीज़ों के रेट भी बताते हैं। अब जो मैंने चीज़ ख़रीद ली वो तो मेरी हो गई ना। मैंने जब शॉपिंग का आपको वीडियो बना के दिखाया था तो उसमें मैंने कोई भी प्राइस शो नहीं होने दिया, लेकिन जो मैंने चीज़ें ख़रीदी हैं उनके तो मैं आपको प्राइस बताऊंगी, ये तो मेरा काम है।
और ये जो परफ्यूम्स जो है ना, ये दोनों गिफ्ट करने के लिए भी बहुत बेस्ट हैं। अगर आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो ये परफ्यूम बेस्ट है, बहुत ज़बरदस्त है। और मुझे याद आ रहा है कि मैंने ये वाला जो चीची परफ्यूम है ये किसी को पहले गिफ्ट किया भी है, शायद शादी पर मैंने अपनी कज़न को गिफ्ट किया था। बहुत ज़बरदस्त, इसका पूरा सेट भी आता है डीओ और परफ्यूम दोनों का, तो शायद मैंने वो परफ्यूम और डीओ का सेट इसको गिफ्ट किया। ब्लैक कलर की टी शर्ट्स मैंने जो ख़रीदी हैं चेज़ की, तो ये जो है इसका टेक्सचर है बहुत ज़बरदस्त है, कपड़ा बहुत अच्छा है, तो मैंने ख़रीद ली थी।
किया था।
और ये भी सिर्फ फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज़ की हैं। शायान और हारिस दोनों के लिए सेम ख़रीदी हैं। ब्लू कलर की मेरे पास पैंट्स पड़ी हुई थी, मैंने पहले ख़रीदी थी, तो वो इसके साथ चल जाएंगी, बहुत ज़बरदस्त कंट्रास्ट लगेगा। तो आज का था मेरा ये छोटा सा शॉपिंग हॉल। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि कौन सी चीज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई है। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।